दोस्तों, हाल ही में ही भारत की तरफ से अमेरिका की जनरल इलेक्ट्रिक को एक और इंजन ऑर्डर दिया गया है और इस इंजन ऑर्डर के बाद में अब हमारी वायुसेना के बाद अब हमारी नौसेना भी अमेरिका की जनरल इलेक्ट्रिक के इंजन के ऊपर ही निर्भर होने वाली है। आप सभी ये बात जानते हो कि 2021 में भारत और अमेरिका के बीच निन्यानवे F four zero four engine की डील को साइन किया गया था। इस डील को साइन हुए तीन सालों का समय बीत चुका है, लेकिन अभी भी जनरल इलेक्ट्रिक ने भारत को एक भी इंजन की सप्लाई नहीं की है और इस समय अमेरिका का कहना है कि हमारे देश के अंदर सप्लाई चेन इश्यू चल रहा है, जिस कारण हम भारत को समय पर F four zero four engine की सप्लाई नहीं कर पा रहे हैं। और इस सब चीजों को देखते हुए भी भारत की तरफ से अब अमेरिका की जनरल इलेक्ट्रिक को L M twenty five hundred engine का ऑर्डर दे दिया गया है। L M twenty five hundred engine का इस्तेमाल हम अपने जंगी जहाजों के अंदर करते हैं। ये एक गैस टरबाइन इंजन है। भारत का ये ऑर्डर दिखाता है कि इस समय एक्चुअल में ही अमेरिका की जनरल इलेक्ट्रिक के अंदर F four zero four engine की सप्लाई चेन का इश्यू चल रहा है। L M twenty five hundred engine की बात की जाए तो इस इंजन को भारत के अंदर ही असेंबल किया जाता है। इस इंजन की किट को हम अमेरिका से लेते हैं और बाद में इस इंजन को भारत के अंदर ही असेंबल करते हैं। और पिछले कुछ समय से आपने भी ये चीज तो जरूर नोटिस की होगी कि इस समय साउथ कोरिया के अंदर धनाधन F four zero four engine को बनाया जा रहा है और इस बात के पीछे सबसे बड़ा कारण यही है कि साउथ कोरिया ने भारी संख्या में F four zero four engine की किट को खरीद रखा है और इस किट की मदद से ही ये अपने देश के अंदर F four zero four engine को बना रहे हैं। इस समय देखा जाए तो भारत अपने ज्यादातर जंगी जहाजों में अमेरिका के इसी L M twenty five hundred engine का इस्तेमाल कर रहा है। इस समय भारत की तरफ से प्लानिंग ये की जा रही है कि अमेरिका से भारी संख्या में L M twenty five hundred की किट को खरीदा जाए ताकि आगे चलकर भारत को इंजन को लेकर परेशान ना होना पड़े। और ये इंजन भारत के लिए इस समय बहुत ही ज्यादा जरूरी भी है, क्योंकि इस समय हम अपने पुराने जंगी जहाजों के अंदर यूक्रेन का इंजन इस्तेमाल करते हैं और भविष्य में ये इंजन हमको परेशानी में डालने वाला है, क्योंकि इस समय यूक्रेन किसी भी देश को किसी भी तरीके के हथियार की सप्लाई नहीं कर पा रहा है। इसीलिए इस समय भारत के लिए ये चीज सबसे ज्यादा जरूरी है कि हमारे पास भारी संख्या में L M twenty five hundred engine की किट मौजूद होनी चाहिए ताकि जरूरत पड़ने पर हम यूक्रेन के इंजन की जगह पर अपने इसी L M twenty five hundred engine का इस्तेमाल कर सकें। इस समय L M twenty five hundred engine का इस्तेमाल हम अपने I N S Vikrant के अंदर भी करते हैं। इस समय हमारे I N S Vikrant के अंदर चार की संख्या में L M twenty five hundred engine लगे हुए हैं।
और जो हमारी नीलगिरी क्लास की जंगी जहाज़ हैं, उनके अंदर दो दो की संख्या में ये L M twenty five hundred engine लगे हुए हैं और जो हमारे ये नेक्स्ट जनरेशन के मिसाइल वेसल होने वाले हैं, इनके अंदर हम एक L M twenty five hundred का इस्तेमाल करेंगे। इस समय भारत अपनी नौसेना के लिए छह की संख्या में नेक्स्ट जनरेशन मिसाइल वेसल को लेने वाला है, जो हमारी नौसेना को डिस्ट्रीब्यूटेड फायर पावर प्रोवाइड करेंगे। डिस्ट्रीब्यूटेड फायर पावर को आप ऐसे समझ सकते हैं कि अगर हमारे एक डिस्ट्रॉयर के अंदर 100 मिसाइल लगी होंगी तो उस कंडीशन में हमारे जो ये मिसाइल वेसल होंगे, इनके अंदर 20-20 मिसाइल लगी होंगी। और अगर दुश्मन देश हमारे बड़े डिस्ट्रॉयर को तबाह कर देता है तो उस समय हमारी सभी मिसाइल पूरी तरीके से बेकार हो जाएँगी, जिनका इस्तेमाल हम नहीं कर पाएँगे। लेकिन डिस्ट्रीब्यूटेड फायर पावर का ये फायदा होगा कि अगर दुश्मन हमारे किसी छोटे मिसाइल वेसल को तबाह भी कर देता है तो उस कंडीशन में हमारे पास तीन से चार ऐसे मिसाइल वेसल बच जाएँगे, जिनकी मदद से हम दुश्मन देशों के जंगी जहाज़ को तबाह कर सकेंगे।